Hello friends, welcome to Quiet Learners, this is Priyanka. आज हम डिस्कस करेंगे थ्योरी ऑफ मोटिवेशन में Instinct Theory of Motivation जो कि दी है William McDougall ने। तो पहले हम पढ़ते हैं कि इंस्टिंक्ट किसको कहते हैं, then theory पढ़ेंगे। जो इंस्टिंक्ट है वो हमारी इनबोर्न टेंडेंसी होती है बिहेव करने की किसी भी पर्टिकुलर सिचुएशन में, ठीक है, किसी भी सिचुएशन में। जैसे कि आप एग्जांपल देख सकते हैं, जैसे कि आप एकदम स्नेक को देखते हो अपने पास, ठीक है, आप कहीं मान लो आप किसी पार्टी में हो, आप इंजॉय कर रहे हो, ठीक है, अच्छे से कोल्ड ड्रिंक ले रहे हो, काफ़ी लाउड म्यूज़िक इंजॉय कर रहे हो, और एकदम आप देखते हो कि जहाँ पे आप खड़े हो ना वहीं स्नेक आ गया, तो आप एकदम क्या करोगे, चिल्लाओगे, या फिर आपके हाथ में जो भी स्नैक है, स्नैक्स है या फिर कुछ भी है, कोल्ड ड्रिंक है, आप उसको एकदम छोड़ दोगे, घेर दोगे, ठीक है, या फिर आप कोई और बिहेवियर करोगे, ऐसा बिहेवियर जो आपने खुद अपने आप से सोचा ना हो, ठीक है। तो वही हमारा क्या होता है, इंस्टिंक्ट होती है। कोई भी ऐसा पर्टिकुलर हमारा बिहेवियर किसी सिचुएशन में जो हम करते हैं वो ही हमारा इंस्टिंक्ट है। जैसे कि मैंने एग्जांपल आपको अभी स्नेक का दिया, या कोई अनदर एग्जांपल लेते हैं, मान लो आपका कोई फेवरेट हीरो है, ठीक है, या कोई आपका फेवरेट टीचर है, आप कहीं से जा रहे थे और एकदम आपने क्या देखा कि आपको वो टीचर काफ़ी सालों से नहीं मिला था, आप एकदम उस टीचर को देखोगे तो आप एकदम अलग सा बिहेवियर करोगे, ठीक है, एक अपनी खुशी दिखाओगे उनके प्रति, तो वो क्या है, आपकी इंस्टिंक्ट है, ठीक है, उस पर्टिकुलर बिहेव उस पर, उस पर्टिकुलर सिचुएशन में बिहेव करने की, चाहे वो हैप्पीनेस हो गई या फिर वो आपका एकदम चौंक जाने वाला बिहेवियर हो गया या सैडनेस हो गई, कुछ भी हो गया, तो इसी को हम कहते हैं इंस्टिंक्ट। ये हमारे अंदर इनबोर्न होता है, ठीक है, इसको हम कहीं एक्सटर्नल कहीं से सीखते नहीं है कि हमें हाँ अब अगर ऐसा हुआ तो हमें ऐसा करना है, ऐसे चिल्लाना है, नहीं, ये हम सीखते नहीं है, ये इनबोर्न होता है। और कई बार आप अपने आप से खुद परिचित नहीं होते कि आपने ऐसा बिहेवियर किया है, ठीक है, आप ऐसे चिल्लाए या ऐसे कूद गए या आपने ऐसे एकदम भाग गए, ठीक है, ये अलग सा एक फ़नी सा भी है, पर कुछ आप इस, इससे सीखने को भी मिलता है आपको। तो इसी को हम इंस्टिंक्ट कहते हैं। और आपने अपनी डेली लाइफ में इसको अच्छे से देखा भी होगा, आपके साथ हुआ भी होगा कुछ ना कुछ किसी भी अलग-अलग सिचुएशंस में। आगे बढ़ते हैं थ्योरी पे। अब आती है थ्योरी की बात। तो जो ये थ्योरी है Instinct Theory of Motivation, हमने अभी देखा जो William McDougall ने दी है। तो इसमें मैकडोगल क्या कहते हैं, मैकडोगल कहते हैं कि हर एक इंसान में, हर सभी ऑर्गेनिज्म में एक इनबोर्न टेंडेंसी होती है, एक नेचुरल बायोलॉजिक बायोलॉजिकल टेंडेंसी होती है सर्वाइव करने की, चाहे वो एनिमल्स हुए चाहे वो ह्यूमंस हुए, ठीक है। कोई पहले से सीख के नहीं आता कि मेरे को ऐसे सर्वाइव करना है, जैसे ही वो उस सिचुएशन में उस जगह पे आता है, ठीक है, तो वो एक पर्टिकुलर बिहेवियर करने लग जाता है। तो वो ही हमारी क्या है, इंस्टिंक्ट है।
According to these theory, instinct drives all behaviors and McDougall saw instinct as, as purposive and goal directed. Then आते हैं इनके कुछ पॉइंट्स में जो मैकडोगल ने सजेस्ट किए थे। Every person has instincts in a greater or lesser degree. किसी में ये ज़्यादा होती हैं इंस्टिंक्ट्स, किसी में ये कम होती है कुछ डिग्रीज पे, ठीक है। किसी में कुछ ज़्यादा हो जाएगी, किसी में कुछ हो जाएगी। और यही हमारे प्राइम डिटरमिनेंट्स हैं हमारे बिहेवियर के, कि कैसे हम किसी सिचुएशन में बिहेव करते हैं, ये हमारे प्राइम डिटरमिनेंट्स हैं जिनको हम इंस्टिंक्ट का नाम देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब जैसे एक एग्जाम्पल है इन्फेंट का। अब मान लो एक बच्चा है, ठीक है, उसके अंदर रिफ्लेक्स एक्शन आपने सुना होगा, ये इन्फेंसी पे शो होता है हमारा रिफ्लेक्स एक्शन, ठीक है। रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है पहले ये जान लो। रिफ्लेक्स एक्शन होता है कि मान लो हमने एक बेबी है, उसको कहा कि नहीं बेटा आपको ना उस स्विच के पास नहीं जाना, करंट लग जाएगा, ठीक है। पर आपने देखा होगा बच्चे कहाँ मानते हैं, वो एक बार जाके ज़रूर ट्राई करेंगे कि वहाँ पे जाके कैसा करंट लगेगा, ठीक है। तो वो जैसे ही उसके पास जाएँगे तो उसको कुछ ना कुछ हार्म होगा, कुछ हर्ट होगा, ठीक है। तब उसको ये अक्ल लग जाएगी कि हाँ यहाँ पे जाके ये हर्ट होता है, अब नहीं जाऊँगा मैं यहाँ पे, ठीक है। तो वो है हमारा reflex action. For example candle, आपने दिवाली है या फिर आपके घर की लाइट चली गई तो कभी आपने कैंडल जला ली, ठीक है। बच्चे क्या है मानेंगे नहीं, पहले जाके उस कैंडल के साथ खेलेंगे, जैसे ही उनकी फिंगर बर्न हो गई ना तभी वो समझ जाएँगे कि हाँ ये हाथ जलाती है, इसके पास नहीं जाना। तो वो क्या है, जैसे ही उसको वो हर्ट हुआ और उसने एकदम उसको ये समझ में आ गया कि मेरे को ऐसे नहीं करना, वही हमारा होता है रिफ्लेक्स एक्शन। तो यहाँ पे हम रिफ्लेक्स एक्शन से अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये कहा है कि जो बेबी है ना उसके अंदर ये क्या है, इनबोर्न रूटिंग रिफ्लेक्स होता है जो उसको हेल्प करता है, ठीक है। जब जैसे ही हम बेबी को उसकी मदर के पास लेके जाते हैं तो वो जैसे ही नरिश होता है, मिल्क लेता है, तो ये चीज़ें उसको सीख के थोड़ी ना है, पहले सिखाई थोड़ी ना कि बेबी को ऐसे करना है, वो तो बिल्कुल अभी अभी हुआ है। देन वो क्या करता है, वो चीज़ें करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है, वो नरिशमेंट लेना शुरू कर देता है। तो ये क्या है, उसकी इनबोर्न टेंडेंसी है, उसकी इंस्टिंक्ट है, ठीक है, वो ये बिहेवियर जो वो शो कर रहा है। Infants have an inborn rooting reflex that helps them in seeking out a nipple and obtaining nourishment. ये उसके अंदर इनबोर्न है, ठीक है, ये उसका क्या है, इंस्टिंक्ट मान लो, ठीक है। वो जो बिहेवियर है वो उसका क्या शो कर रहा है उसके, कि ये उसके अंदर इनबोर्न टेंडेंसी है कि कैसे वो उस सिचुएशन में बिहेव कर रहा है, ठीक है। आगे जैसे बेबी का एक और एग्जांपल ले लो, जैसे बच्चे हैं, आपने उसको कुछ दिखाया तो वो हंसने लग गया, ठीक है, वो इंजॉय करने लग गया, या वो एकदम आपने कुछ बैड फेस बनाया तो वो रोने लग गया। तो ये इसके बिहेवियर जो शो हो रहे हैं ना, वही हमारा इंस्टिंक्ट कहलाती है। और जो इंस्टिंक्ट है वो काफ़ी सेट ऑफ इमोशन से और फीलिंग से मिलके बनी होती है। इसके बारे में अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। और अब मैकडोगल के अकॉर्डिंग हमारी फोर्टीन इंस्टिंक्ट्स होती हैं। और ये क्वेश्चन अभी यूपी टेट का मैं देख रही थी, सीडीपी सेक्शन पीआरटी था या टीजीटी था, उसमें आया हुआ था कि अकॉर्डिंग टू मैकडोगल हमारी कितनी इंस्टिंक्ट्स है, तो उसका आंसर क्या है, फोर्टीन इंस्टिंक्ट्स है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, आप ध्यान रखें, ठीक है।
आगे इन्होंने कहा है कि जो हमारे इंस्टिंक्ट है ना वो पर्टिकुलरली या फिर एक ना एक इमोशन से ज़रूर अटैच है, ठीक है। इंस्टिंक्ट के साथ हमारा एक ना एक इमोशन, कोई कोई ना कोई इमोशन अटैच होता है, कोई ना कोई फीलिंग्स अटैच होती है या एक से ज़्यादा भी अटैच होती है। ये मैकडोगल का मानना था। और मैकडोगल ने इसको क्या कहा है, जो इंस्टिंक्ट है वो हमारी प्राइमरी मोटिव है, ठीक है। और एक ये लाइन दी है इसको, a native spring of action. ये क्वेश्चन आ सकता है कि a native spring of action instinct को किसने कहा है, तो यहाँ पे आएगा मैकडोगल। जो मैकडोगल है इन्होंने थ्री मेन फेजेस पे इसको एनालाइज किया था। First is receptive, second is emotion and third is executive. Then आता है हमारा साइकोफिजिकल ऑर्गेनिज्म। इसमें बताया गया है कि ये मॉडिफिएबल है हमारे एक्सपीरियंसेस के थ्रू। जैसे जैसे हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट इन्वायरमेंट्स में से निकलते हैं, तो हम इसको क्या करते हैं, मॉडिफाई करते हैं। और all in all the individuals are endowed with certain native dispositions. How far these dispositions are modifiable will always depend upon the environment the individuals pass through. Next आता है हम, अब इसमें बात कही गई है कि जो हम ह्यूमंस हैं, हमारे कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, पसंदीदा चीज़ें, ठीक है। कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जिनके, जिनको हम काफ़ी लाइक करते हैं, ठीक है। किसी को अपना लैपटॉप काफ़ी पसंद होगा, किसी को अपना टेडी काफ़ी पसंद होगा, किसी को कुछ पसंद, किसी को कुछ पसंद, ठीक है। तो इसमें क्या मेन बात कही है, इसमें मेन बात ये है कि इनके साथ हमारे क्या है, अलग-अलग एक्सपीरियंसेस, ठीक है, अलग-अलग फीलिंग्स, अलग-अलग ग्रुप ऑफ इमोशंस जुड़े रहते हैं। और दीज, ये ही हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इमोशंस हैं उस ऑब्जेक्ट के अराउंड, यही हमारे फॉर्म करते हैं सेंटिमेंट्स उस ऑब्जेक्ट के लिए। और जो हमारा सेंट, जो हमारे सेंटिमेंट्स होते हैं वो क्या है, एक टोटल सम है इंडिविजुअल की फीलिंग्स के और उसके इमोशंस के। और इसी सम को कहते हैं, फीलिंग्स और इमोशंस के सम को हम कहते हैं सेंटिमेंट्स। अब शैंड ने सेंटिमेंट की डिफाइन दी है, ये आप पढ़ ले। An organised system of emotional tendencies centred about some object. इन्होंने भी यही बात कही है कि जो एक ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम है इमोशनल टेंडेंसीज का, सेंटर्ड अबाउट सम ऑब्जेक्ट्स, कुछ ऑब्जेक्ट्स के सेंटर्ड करके, ठीक है, कुछ ऑब्जेक्ट्स के टूवर्ड्स हमारे जो भी इमोशनल टेंडेंसीज हैं, ये सारी ऑर्गेनाइज सिस्टम इन्होंने इसको सेंटिमेंट्स को बताया है। McDougall says that a sentiment is an enduring concave attitude experience of that object. According to McDougall, while instincts become combined into complex attitudes or sentiments, the emotion remains practically the same in spite of all learning and experience. All behavior is carried out by sentiments build out, build up out of instincts. अब इसमें मैकडोगल कहते हैं कि जो हमारा जो बिहेवियर है ना, वो सारा सेंटिमेंट्स के थ्रू ही आगे आगे बढ़ाया जाता है, ठीक है, उसके थ्रू ही वर्क किया जाता है अपने बिहेवियर पे।
अब आपने देखा होगा जैसे कि आप न्यू न्यू एक्सपीरियंस करते हो तो आपके इमोशंस भी डेवलप होते हैं, आपकी फीलिंग्स भी डेवलप होती है और इन्हीं इमोशंस और फीलिंग्स को मिला के हमारे सेंटिमेंट्स बनते हैं, ठीक है। तो यही सेंटिमेंट्स हमारे बिहेवियर को आगे आगे बढ़ाते हैं, आगे आगे बिल्ड करते हैं, ठीक है। तो यही बातें इसमें कही गई है। एज़ पर मैकडोगल, अब इस मैकडोगल ने हमें ये बताया कि हमारे जो प्राइमरी इमोशंस हैं like fear, disgust, wonder, anger, subjection, elation, tenderness. According to him each instinctual tendency has a corresponding emotion. तो हर एक इंस्टिंक्चुअल टेंडेंसी के साथ क्या है, अपना अपना अलग अलग कोरस्पॉन्डिंग इमोशन है। अभी हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि हर एक इंस्टिंक्ट के साथ एक ना एक इमोशन ज़रूर अटैच होता है, ठीक है, या एक से अधिक भी हो सकते हैं according to McDougall. William McDougall analyses an instinctive behaviour in three aspects. अब इन्होंने इंस्टिंक्टिव बिहेवियर को थ्री एस्पेक्ट्स में एनालाइज किया है। ये जो अभी आप थ्री एस्पेक्ट पढ़ेंगे ये आप ब्लूम टैक्सोनॉमी में और अच्छे से पढ़ोगे, तो इसके लिए आप ना ब्लूम टैक्सोनॉमी भी पढ़े अगर आपने इनके बारे में सुना नहीं है, और आने आगे आने वाली वीडियोस में मैं उसको डिस्कस भी कर दूंगी आपके साथ। First is cognitive, cognitive aspect. जो कॉग्निटिव एस्पेक्ट है वो हमारा नोइंग और पर्सपेक्टिव से रिलेटेड है, मीन्स जहाँ पे हमारा माइंड वर्क करता है। अफेक्टिव है वो हमारे फीलिंग्स, इमोशंस इनसे रिलेट करता है, और जो कॉग्निटिव है वो हमारे बिहेवियर और डूइंग एस्पेक्ट इसके अंदर आते हैं। आगे इसमें कहा गया है the occurrence of some form of arousal in the emotion gives rise to a cognitive search for an explanation of arousal. In the opinion of McDougall, feelings arise and are conditioned by the degrees of success and failure of one's own efforts, where, whereas emotions are aroused by some object or person deemed responsible for one's success or failure in some particular situation. अब मैकडोगल के अकॉर्डिंग जो हमारी फीलिंग अराइज होती है वो कंडीशनड है हमारी different different degrees of success and failure से। यस, मान लो अगर आपको कोई, आपका कोई गोल था और आपने उसको अचीव कर लिया तो आपको कैसी फीलिंग होगी, हैप्पी फीलिंग होगी, ठीक है, आपके और इमोशंस डेवलप होंगे उसके प्रति, ठीक है। आप उस कई बार आपने देखा होगा इंसान ना अपनी जीत को ना, जो उसको एक अचीवमेंट मिलती है वो उसको जीता है अपनी लाइफ में, मतलब उसको इतना एक्सपीरियंस करता है बहुत काफ़ी अच्छे से, जो आप वर्ड्स में नहीं एक्सप्लेन कर सकते हो। तो यहाँ पे वही बात की की गई है कि जो फीलिंग्स अराइज होती है ना हमारी, वो कंडीशनड है हमारी सक्सेस और फेलियर के साथ, ठीक है, हमारे खुद के एफर्ट्स के साथ। जैसा अगर आपने वर्क किया आपको सक्सेस मिली तो आप मोटिवेट होगे, अगर आपने वर्क किया और आपको फेलियर मिला तो आप डीमोटिवेट भी हो सकते हो, बट उससे मोटिवेट भी हो सकते हो। तो ये कंडीशन है कि अगर ऐसा हुआ तो मैं ऐसा बिहेवियर करूँगा, ठीक है, अगर ऐसा हुआ तो मैं ऐसा बिहेवियर होगा, ठीक है। कंडीशनिंग, अगर आप आगे आने वाली जो लर्निंग की थ्योरीज है उसमें इस कंडीशन वर्ड को बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हो कि कंडीशनिंग किसको कहते हैं।
अभी आइडिया के लिए आप इतना समझ सकते हो, ठीक है, किसी चीज़ के प्रति हमारा वो बिहेवियर होना। आगे देखते हैं, whereas emotions are aroused by some object or person deemed responsible for one success or failure in some particular situation. अब यहाँ पे कहा गया है जो इमोशंस हमारे अराउज होते हैं किसी भी, अ, सम ऑब्जेक्ट्स या किसी भी पर्सन के लिए, वो रिस्पॉन्सिबल हैं हमारे सक्सेस और फेलियर के लिए उस पर्टिकुलर सिचुएशन में। इमोशन जो है वो एक पर्टिकुलर बस एक फीलिंग ही नहीं है। Emotion is not just a feeling gone violent but itself a singular experience. ये अपने, अपने आप में एक पूरा एक सिंगुलर एक्सपीरियंस है जिसको आप बिल्कुल अच्छे से फील कर सकते हो, आप डिस्क्राइब भी कर सकते हो, ठीक है। Hence we conclude that according to McDougall every instinct is associated with emotion. तो लास्ट में हम यही कंक्लूड करेंगे अकॉर्डिंग टू मैकडोगल कि जो हमारी इंस्टिंक्ट है वो हमारे is associated with emotions, वो हमारे इमोशंस के साथ अटैच्ड है, ठीक है। ये इमोशंस फीलिंग्स ही मिलके हमारे क्या बनाते हैं, इंस्टिंक्ट बनाते हैं, ठीक है, हमारे सेंटिमेंट्स बनाते हैं। तो इसमें यही हम लास्ट में डिस्कस कर रहे हैं कि जो इंस्टिंक्ट है वो associate with emotions. Okay, thanks friends, please like share comment and subscribe my channel. और इसमें जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं, लाइक 14 इंस्टिंक्ट्स हैं मैकडोगल के अकॉर्डिंग, ठीक है, और जो हमने ब्लूम टैक्सोनॉमी से रिलेटेड यहाँ पे 3 एस्पेक्ट्स डिस्कस किए हैं। बाकी तो मैंने आपको थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी है इस थ्योरी से रिलेट करके, ठीक है, जो भी इसमें इन्होंने मैकडोगल ने वर्क किया था, बट जो मेन है वो यही है कि इंस्टिंक्ट किसको कहते हैं, एक पर्टिकुलर बिहेवियर है, ये हमारी इनबॉर्न टेंडेंसी है बिहेव करने की किसी भी सिचुएशन में। ओके, अ, आप इसको और अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछना। और इसमें कोई भी आपको ऐसा लगे कि कहीं पे मैंने कुछ गलत बोला है या फिर कुछ भी आपको डाउट है, वो ज़रूर मुझसे क्लियर करें, क्योंकि इससे आने वाले हमारे जो आगे के कंसेप्ट है वो एक दूसरे से ना अटैच मिलेंगे, कहीं पे ना कहीं पे वो रिलेट कर जाते हैं और कहीं पे कहीं पे वो नहीं भी करते, ठीक है। बट आपकी लर्निंग में ये हेल्पफुल होगा, जितना आप डिस्कस करोगे उतनी ही आपकी लर्निंग भी इंक्रीज होती जाती है। Thank you friends.